हाँ तो दोस्तो केस से आप सभी आसा करता हूँ कि एकदम मस्त होंगे दोस्तो आज किस वीडियो में आप लोग देख सकते हो मेरे हाथ में एक छोटा सा स्पीकर है और इसका पीछी की साड में इसकी बारे में सब कुछ डीटेल में लिखा हुआ है यह हमारा 3 इंच का सब उफर है 4 ohm 20 watt इसका maximum power है और plus minus भी लिखा हुआ है तो दोस्तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर आपके पास कोई भी 4 इंच, 3 इंच या फिर किसी भी प्रकार की स्पीकर या फिर सब उफर हो और उफर हो आप उसका sound बढ़ाना चाहते हो और bass बढ़ाना चाहते हो तो बिल्कुल आसानी से बढ़ा सकते हो इसके लिए आपको एक इस प्रकार की kit चाहिए जो कि आपको खराब LED बल्ब की अंदर से मिल जाएगा अगर आपके घर में खराब LED बल्ब है तो आप उसके अंदर से ये kit को निकाल सकते हो और ये जो kit आप लोग यहाँ पर देख रहे हो इसमें से हमें दो component को निकालना पड़ेगा और वही दो component से हमारा ये speaker का bass जो है और sound है वो बढ़ जाएगा तो देखे ये जो capacitor आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं इसको हमें निकालना पड़ेगा हो सकता है आपकी जो kit होगा उसमें और भी बहुत सरे capacitor मिल जाएगा लेकिन जो सबसे बड़ा वाला capacitor होगा उसको ही निकालना और उसी में ही हमारा काम चलेगा तो देखे ये capacitor के बाद ये जो छोटा सा transformer दिखेगा इसको निकाल देना ये सभी हमारा kit के अंदर में से ये दोनों component मिल जाएगा तो चले इसको मैंने निकाल देता हूँ तो दोस्तो इससे पहले हमारा अभी ये speaker की normal sound और bass को सुन लीजे और अभी देख लीजे तो दोस्तो इसके बाद मैंने ये capacitor और transformer को इस कीट से soldering की माध्यम से हटा लिया हूँ आप लोग देख सकते हो और अभी मैंने ये transformer को ले रहा हूँ इसमें देखें दोस्तो हमारा तीन लेक दिखाई दे रहा है हो सकता है आपकी transformer में चार लेक दिखाई देगा लेकिन दोस्तो हमें सिर्फ दो लेक को ही काम में लेना है कौन सी दो लेक को काम में लेना है मैं आपको बता देता हूँ जिन दोनों लेक के साथ आपको एक पतलाशा कपरवर ट्रांसपरमर के अंदर की तरफ गया होगा दिखाई देगा उन्हीं दो लेक को लेना है जैसे कि आप लोग यहां पर यह दोनों लेक को देख सकते हो इसके साथ एक पतलाशा कपरवर ट्रांसपरमर के अंदर की तरफ ग सिर्फ दोनों लेक को हम में लेंगे, तो चलिए दोस्तो ये दोनों लेक के साथ ये जो हमारा इसको ध्यान देना है तो ये जो क्यापासिटर की प्लस वाला लेगे इसको हम ये स्पीकर की जो माइनस वाला हिस्सा है उसके साथ सोल्डरिंग करेंगे तो देखें कुछ इस प्रकार से सोल्डरिंग करना है फिर से बता रहा हूं क्यापासिटर की जो प्लस वाला लेगे उस को यह speaker के minus वाली लेक के साथ soldiering करना है और उसके बाद आपका जो audio का positive होगा उसको speaker के positive के साथ दीजे और यह जो audio का negative हम speaker की negative के साथ दे रहे थे इसको अभी हम यह capacity की जो negative वाला लेगे वहां पर दे देंगे तो देखिए बहुत ही आसान सा connection है इसी प्रकार से आपको connection कर ल को फिर आद लगी बस कुप मैं विपी आयो फाइट, कुप कर वाइट, कि दो एंदी आपका मैं दो स्नुलाइट FEELS FEELS